साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। साथियों, आज की video REET level second English के Candidates के लिए रहने वाली है। साथियों, अगर आप रीट लेवल सेकंड इंग्लिश के Candidates हो तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। साथियों, ये video REET level second English के तमाम Candidates के लिए है। साथियों, ये वीडियो एक महत्वपूर्ण जानकारी के रूप में है, तो इस वीडियो को मैं आपको बताता हूं कि ये वीडियो किसके बारे में है। तो साथियों, मैंने आपसे Google Form भरवाए थे, बहुत सारे Candidates ने ऑलरेडी Google Form भर दिया है और अपनी रैंक भी प्राप्त कर ली है। लेकिन साथियों, अब एक नई अपडेट आपके सामने है। अब तक जो Google Form भरे गए हैं वो 1048 Candidates ने Google Form भरे हैं और उन 1048 तमाम जो इंग्लिश के Candidates हैं उन सभी की जो पीडीएफ है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो ये वीडियो सारे Candidates देखें, जिन्होंने पहले अपनी रैंक देख ली है वो भी दोबारा चेक कर ले, क्योंकि Candidates की संख्या बड़ी है तो उसकी रैंक भी ऊपर नीचे ज़रूर हुई है। तो सारे इंग्लिश के जो Candidates हैं वो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। साथियों, और भी रीट से संबंधित नई अपडेट होगी वो आपके सामने रखूँगा। तो साथियों, आप देख सकते हो इसमें सारी चीज़ लिखी गई है, कब यानी कि आपने यानी कि फॉर्म भरा, वो आपका नाम, आप कौन सी कैटेगरी से आते हो, टीएसपी से या नॉन टीएसपी से, कौन से एरिया से आते हो, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका 300 में से कितना स्कोर बन रहा है और आपकी कैटेगरी क्या है, और आपकी लास्ट में इधर देखिए रैंक कौन सी बन रही है। तो साथियों, अब तक जो Candidates आए हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, 1048 जो Candidates है वो अब तक आए हैं। लगभग 13 पेज की ये पीडीएफ है, महत्वपूर्ण पीडीएफ है। तो साथियों, अगर आपने Google Form अभी तक नहीं भरा है तो आप क्या कर सकते हो, मेरा जो Telegram चैनल जिसका नाम है Sajid Sir Badet, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल रहा हूँ, जैसे ही आप उस लिंक को ओपन करोगे, Telegram चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको ये पीडीएफ मिलेगी, जिसमें आप देख सकते हो, सॉरी एक हज़ार सैंतालीस यानी कि Candidates है, उसकी पीडीएफ आज तक जिन्होंने भरा है। और नीचे ही नीचे देखिए, ये हरे कलर के अंदर ये जो लाइन लिख रही है, इसको आप जैसे यानी कि ओपन करोगे तो Google Form है वो खुल जाएगा। Google Form खुलते ही बहुत सारे Candidates ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक Google Form नहीं भरा है, तो वो भी Google Form भर सकता है। और जैसे ही Google Form भरेगा तो उसके एक दो दिन के बाद जैसे ही मेरे पास और डेटा यानी कलेक्ट होंगे, उसकी पीडीएफ आपके सामने पेश कर दी जाएगी। तो ये एक हज़ार अड़तालीस सॉरी सैंतालीस Candidates है और जिन्होंने ये वीडियो देख ली है, पहले अपनी रैंक देख ली थी, वो दोबारा देख ले, क्योंकि पहले आठ सौ अट्ठावन के थे और अब एक हज़ार सैंतालीस के हैं। तो एक हज़ार आठ सौ अट्ठावन के बाद एक हज़ार सैंतालीस तक ये जो आया है तो उसमें आपकी रैंक कौन सी गई है, आप नीचे गए हो या ऊपर गए हो, ये भी आपको पता चल जाएगा। और साथियों, हमारी मांग चल रही है साठ हज़ार पद की, रीट के साठ हज़ार यानी कि पद किए जाए और जो भर्ती जो हुई है फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और रीट, अब देखिए सेकंड ग्रेड का यानी कि खुलासा हो रहा है किस तरह से यानी कि आरपीएससी के सदस्य को पकड़ा गया है, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि ये रद्द होगी। लेकिन हमें तो ये मांग करनी होगी, अगर रद्द नहीं होती है तो पहले फर्स्ट ग्रेड का रिजल्ट जारी किया जाए, उसके बाद सेकंड ग्रेड का रिजल्ट जारी किया जाए और उसके बाद थर्ड ग्रेड का रिजल्ट जारी किया जाए, ताकि एक भी पोस्ट है वो ख़राब ना हो। साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल भी यानी कि कमेंट को यानी कि देख करके घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन दिनों देखने को मिल रहा है कि जो जिनके नंबर नहीं बन रहे हैं वो भी क्या कर रहे हैं, बढ़ा चढ़ा करके बता रहे हैं। हाँ, सारे कैंडिडेट्स के लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मैंने ऐसे कई कैंडिडेट्स को देखा है कि वो किसी वीडियो पे यानी कि 115 परसेंट बता देते हैं, किसी वीडियो पर वो क्या कर देते हैं यानी कि 112 परसेंट बता देते हैं, किसी पर 120 परसेंट बता देते हैं। तो इनको यानी कि देख करके आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत सारे साथी ऐसे भी बोल रहे हैं कि फर्स्ट ग्रेड की यानी कि जो Cut off आई थी वो इतनी ऊंची गई थी, हमें उस Cut off को देख करके डर लग रहा है। तो सर बताइए कि क्या इंग्लिश की इंग्लिश रीट की भी इतनी जा सकती है क्या? तो साथियों, मैं आपको बता दूं, फर्स्ट ग्रेड और रीट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। फर्स्ट ग्रेड की अपन पिछले साल की Cut off देखें तो उसमें हम पाएंगे पिछले बार भी इतना ही गया था। पिछली बार हमेशा ही फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की जो Cut off है वो हाई रहती है, जबकि रीट का आप यानी रिकॉर्ड देखोगे तो आप पाओगे कि रीट की जो Cut off है वो इतनी यानी कि हाई नहीं रहती है। तो रीट का तो यानी कि जो लगभग यानी जो चल रहा है, जो सर बता रहे हैं ज़्यादातर सर्वे, उस सर्वे के अनुसार यानी कि चलेगा। लेकिन ये मान के चलिए हो सकता है दो चार परसेंट यानी कि ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन इतना ज़्यादा हाई नहीं रहने वाला है। तो आप भी पॉजिटिव रहिए और उम्मीद है आप जो सिलेक्शन की दौड़ में है वो ज़रूर यानी कि सिलेक्शन प्राप्त करोगे। लेकिन कल की वीडियो में मैंने बताया था कि आप साठ हज़ार पद के लिए यानी कि कह रहे हो, तो ये साठ हज़ार पद साथियों ट्विटर ट्रेंड से नहीं होगा, इसके लिए आपको मैदान में आना पड़ेगा। और जब मैदान में आप आओगे तभी जा कर के आपका यानी कि साठ हज़ार पद हो सकते हैं, और निश्चित रूप से आपके साठ हज़ार पद हो सकते हैं, क्योंकि चुनावी साल है। और अगर हम इकट्ठे होकर के यानी कि जाते हैं तो निश्चित रूप से हमें सफलता मिलेगी। तो साथियों, आज की वीडियो थी, आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब यानी कि बहुत कम स्टूडेंट्स ने किया है, आप चैनल को भी यानी कि सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ज़्यादा यानी कि महत्वपूर्ण है। उम्मीद करता हूँ आप सब यानी कि रीट के अंदर यानी कि सफल होंगे और जो यानी कि ज़्यादा पिछड़ रहे हैं उनके लिए यानी कि मेरी एडवाइस, वो इन Cut Off का इनके यानी कि झंझट में यानी कि नए पढ़ करके दोबारा से तैयारी शुरू कर देनी होगी। रीट का जो एग्ज़ाम है वो साथियों ये मान के चलिए अभी पाँच छः महीने नहीं होने वाला है। अगर होगा इस चुनावी साल में तो केवल पात्रता परीक्षा होगी। तो अगर आपकी पात्रता परीक्षा नहीं हुई है तो आप पात्रता परीक्षा की तैयारी कीजिए, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी ज़रूर करें, क्योंकि फर्स्ट ग्रेड का यानी कि जो है बहुत सारे लेक्चरर को वाइस प्रिंसिपल में यानी कि प्रमोट किया गया है, तो उसकी पोस्ट है वो खाली हो गई है और बहुत जल्द फर्स्ट ग्रेड की यानी कि वैकेंसी आने वाली है, तो उसके लिए कमर कस लीजिएगा। और रीट से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी ले के लिए हमसे जुड़े रहे। चैनल का जो लिंक है you Telegram का वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाला जा रहा है, आप क्या कर सकते हो वहाँ से देख सकते हो। Thank you very much.